आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा औषधि नुस्खा बताने वाले हैं जो आपके शरीर में पथरी रोग को जड़ से ठीक कर देगा। जी हाँ दोस्तों, वो भी बिना किसी ऑपरेशन के। तो देखिए दोस्तों, इस औषधि नुस्खे को आपको कैसे बनाना है, इसे बनाने के लिए आपको कौन-कौन सी जड़ी बूटी लेनी है, इसके फायदे क्या-क्या हैं और इसके सेवन करने का तरीका क्या है, सब कुछ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। नमस्कार दोस्तों, यही वो गोलियां हैं जिन गोलियों को खा करके आप अपने शरीर के किसी भी हिस्से में जमने वाले कैल्शियम को दूर कर सकते हैं, अपनी पथरी को दूर कर सकते हैं। जिनके किडनी में स्टोन हो जाता है, जिनके पित्त की थैली में पथरी बन जाती है, पेशाब की थैली में पथरी बन जाती है, पेशाब करते समय जलन, दर्द और अगर यूरिन रुक रुक के आता है तो इन सारी समस्याओं में यह गोलियां ज़बरदस्त काम करता है। इसके साथ ही साथ यह किडनी फंक्शन को भी सुधारता है और किडनी रोगों से आपकी रक्षा करता है। तो चलिए इन गोलियों को बनाने के लिए आपको कौन-कौन सी जड़ी बूटी लेनी है देख लीजिए। चित्रक आपको इसमें ऐड करना है, सौंठ आपको लेनी है, अरंड की जड़ आपको लेनी है, करंज की छाल लेनी है, ये सब गोल की भूसी ऐड करनी है, पड़ोरा की यानी कि जड़ लेनी है, चब्ब लेना है, पाखाण भेद आपको इसमें ऐड करना है, वरुण की छाल लेनी है और तालीस पत्र लेना है। आयुर्वेदिक नुस्खे में औषधियों की कितनी कितनी मात्रा लेनी है, आइए वो भी इस वीडियो में समझ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको जो इसमें ऐड करना है ना, वो पहला एग्रीमेंट है चित्रक। 50 ग्राम चित्रक लीजिए, सौंठ आपको लेनी है यहाँ पर 50 ग्राम, एरंड मूल यानी कि एरंड की जड़ यहाँ पर आपको लेनी है 100 ग्राम, करंज की छाल पेड़ होता है उसकी छाल लेनी है आपको 100 ग्राम, ये सब गोल की भूसी आपको इसमें ऐड करनी है 100 ग्राम और कंकोड़ा की जड़ लेनी है 50 ग्राम, चब्बे लेनी है आपको इस नुस्खे में 50 ग्राम, पाखाण भेद आपको इसमें लेना है 200 ग्राम, वरुण की छाल आपको इसमें ऐड करनी है 250 ग्राम और तालीस पत्र आपको इसमें ऐड करना है 50 ग्राम। अब ये कुछ औषधियाँ जड़ी बूटियाँ आप खरल में डालो और इन सबको इतना कूटो कि इस तरीक़ा से जौकूट चूरन हो जाए। फिर इस जौकूट किए हुए चूरन को आप एक बर्तन में निकाल लो और उसमें आप सात से आठ गुना तक पानी डालो और फिर इसे आप गैस पर चढ़ा दो जी पकने के लिए। इसको बढ़िया से पकाइए ताकि ये आराम से पके और औषधियों का रस ठीक से निकले। जब यह पकते पकते एक चौथाई रह जाए तो इस रस को आप क्वाथ को कपड़े में डाल करके कपड़छन कर लीजिए। कपड़छन किए हुए सौरस को आप इसे दोबारा से पका सकते हैं। दोबारा से पकाने के लिए आप एक बर्तन में इस रस को डालिए और मध्यम आंच पर इसे पकाइए ताकि ये जलने ना पाए और अच्छे से इसका पाक हो जाए। फिर जब यह औषधि घनसत्व के रूप में तैयार हो जाए, यानी कि गाढ़ा गाढ़ा हो जाए, तो इसे आप एक बर्तन में निकालिए और बर्तन में निकालने के बाद इसे छाया में सूखने दीजिए। कुछ दिनों बाद ये छाया में सूख जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो घनसत्व आप इन औषधियों का तैयार करके इस प्रकार से निकलेगा, फिर इसे छाया में सुखाइए और जब बटियाँ बनने लायक हो जाए तो इनकी आराम से गोलियाँ बनाइए और उन गोलियों को भी छाया में ही सुखाइए। जब अच्छे से छाया में गोलियाँ सूख जाएं तो फिर इस प्रकार से आपको गोलियाँ नज़र आएंगी। फिर इन बट्टियों को, इन गोलियों को आप डिब्बे में बंद करके रखिए। जी हाँ दोस्तों, डिब्बे में ज़्यादा दिन तक सुरक्षित रहती हैं और ये ख़राब भी नहीं होती। अब आइए जान लेते हैं इस दिव्य बटियों को, दिव्य गोलियों को अगर आप सेवन करते हैं ना, तो इसके सेवन करने से आपको कौन-कौन से बेनिफिट मिलने वाले हैं, आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। तो चलिए इसके फ़ायदे जान लेते हैं। दोस्तों, अगर आप इन गोलियों का सेवन करते हैं ना, तो इसका सेवन करने से आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि ये आयुर्वेदिक गोलियां आपकी किडनी फंक्शन को ठीक करने में सहायता करती हैं। जिनको यूरिन में इन्फेक्शन, यूरिन में दर्द, जलन होता है ना, उस समस्या को ये गोलियां ठीक करती हैं। साथ ही साथ शरीर के किसी भी हिस्से में अगर पथरी बनने की समस्या है ना, तो वह पथरी को बिना ऑपरेशन ठीक करने में रामबाण काम करती हैं यह गोलियां। इसके साथ ही साथ जिससे किडनी स्टोन, गाल ब्लैडर और पेशाब की थैली में जो पथरी होती है ना, वह बिना किसी ऑपरेशन के दूर हो जाती है। और आइए जान लेते हैं इन बटियों, इन गोलियों का सेवन करने का तरीका क्या है। तो देखिए दोस्तों, इनको सुबह और शाम दोनों टाइम लेना है। सुबह आपको खाना खाने के दो घंटे बाद इन गोलियों को लेना, दो गोली आपको लेना, ऊपर से आप जल का सेवन करिए। और यही क्रिया आपको शाम को भी दोहरानी है। शाम को भी खाना खाने के दो घंटे बाद इन गोलियों को लेना है, दो गोलियों को, और ऊपर से जल का सेवन कर लेना है। इसका लगातार कुछ दिन तक सेवन करने से पूरे आपको बेनिफिट मिलने वाले हैं। तो ये छोटी सी जानकारी है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा ना तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।